Welcome to Shreeji food. मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम बिना जारे के मीठी बूंदी किस तरह से बनानी है वो देखेंगे। और बूंदी बनाने के लिए आज मैं आपको तीन मेथड बताने वाली हूँ। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। बूंदी बनाने के लिए सबसे पहले हम उसका बैटर बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर एक कप बेसन लिया है। बेसन को हम एक बर्तन में ले लेंगे और बेसन को इस्तेमाल करने से पहले छान लेना है। अब इसमें ज़रूरत अनुसार पानी डालेंगे और हैंड विस्क की मदद से इस तरह से इसका बैटर बनाकर तैयार करेंगे। जब भी आप इसका बैटर बनाएं तब उसमें गुठलियाँ ना बने, उस बात का आप खास ध्यान रखें। तो इतना बैटर बनाने में मैंने एक कप से भी कम पानी इस्तेमाल किया है और जो बैटर की कंसिस्टेंसी होती है वो इस तरह की मीडियम थिक होनी चाहिए। अगर बाई चांस बैटर थोड़ा पतला हो जाता है तो आप एक आध चम्मच बेसन इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपको बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसे ही रखनी है। इस तरह से बैटर बन जाए उसके बाद आपको इसे पाँच से सात मिनट तक लगातार इस तरह से चलाते रहना है। जितना अच्छा आपका बैटर बनकर तैयार होगा, बूंदी भी उतनी ही अच्छी बनकर तैयार होगी। हम इस बैटर में से दो से तीन चम्मच जितना बैटर एक कटोरी में निकाल लेंगे। अभी हम दो कलर की बूंदी बना रहे हैं, इसलिए हम इस तरह से बैटर को अलग करके उसमें थोड़ा रेड फूड कलर ऐड करेंगे। अगर आपको ग्रीन कलर की भी बूंदी बनानी है तो दो से तीन चम्मच जितना बैटर एक कटोरी में निकाले और फिर उसमें ग्रीन फूड कलर ऐड करें। आप पाउडर कलर, जेल कलर या लिक्विड कलर कोई भी कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये हमारी रेड कलर की बूंदी का बैटर बनकर तैयार हो गया है। अब बाकी का जो बचा हुआ बैटर है उसमें हम ऑरेंज फूड कलर ऐड करेंगे। अगर आपके पास फूड कलर नहीं है तो बिना फूड कलर के भी आप ये बूंदी बना सकते हैं। तो ये हमारे दोनों बैटर बनकर तैयार है। अभी हम किन चीजों का इस्तेमाल करके बूंदी बनाने वाले हैं वो देख लेते हैं। तो सबसे पहला इस तरह का जो झारा होता है जो हम पूरी फ्राई करने के लिए इस्तेमाल करते हैं वो आप ले सकते हैं। दूसरा है इस तरह का ग्रेटर जो हम गाजर या लौकी कद्दूकस करने के लिए इस्तेमाल करते हैं।
और तीसरा जो इस तरह का छेद वाला बॉल आता है वो भी आप ले सकते हैं। तो तीनों तरीके मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम बूंदी को फ्राई करने के लिए तेल गरम करने के लिए रख देंगे। आप चाहे तो घी में भी बूंदी फ्राई कर सकते हैं। अभी हम तेल का इस्तेमाल करेंगे और बिना किसी फ्लेवर वाला तेल इस्तेमाल करना है। इसमें आपको मूंगफली का तेल इस्तेमाल नहीं करना है। और बूंदी को परफेक्ट गोल बनाने के लिए जैसे बैटर की कंसिस्टेंसी इंपॉर्टेंट होती है, उसी तरह से Oil का टेम्परेचर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो तेल गर्म हुआ है कि नहीं वो चेक करने के लिए इस तरह से एक से दो बूंद जितना बैटर इसमें डालें। बैटर तुरंत ही फ्राई होके ऊपर आ जाए, मतलब कि तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। तो अब हम बूंदी बनाएँगे। तो सबसे पहले जो झारा हमने लिया है उसे इस तरह से हाइट पर रखेंगे और बैटर को कड़छी की मदद से इस तरह से झारे के ऊपर डालेंगे। आप देख सकते हैं बूंदी अपने आप ही तेल में गिरने लगी है। बैटर की कंसिस्टेंसी सही होगी तो बूंदी इस तरह से अपने आप ही तेल में गिरने लगेगी। आपको झारे को टैप करने की भी जरूरत नहीं है। तो जो भी साइज आपने कढ़ाई की ली हो उस हिसाब से आप इसमें बूंदी बनाएँ और बूंदी को मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। इसे फ्राई होने में ज़्यादा समय नहीं लगता, तो अराउंड एक मिनट में ही ये बूंदी अच्छी तरह से फ्राई हो गई है। और बिना बूंदी के झारे के भी आप इस तरह से बहुत ही अच्छी गोल बूंदी बना सकते हैं। अब जो ग्रेटर हमने लिया है उसे भी हम इसी तरह से हाइट पर रखेंगे और उसमें बैटर डालकर बूंदी बनाएँगे। सेम उसी तरह से मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करना है। अब जो बॉल हमने लिया है उसमें इस तरह से बैटर डालकर हम बूंदी बनाएँगे। अभी जो मेजरमेंट लिया उससे आप 250 से 300 ग्राम जितनी मीठी बूंदी बनाकर तैयार कर सकते हो। तो ये बूंदी भी फ्राई हो गई है। बताया उस तरह से इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो जो रेड कलर का बूंदी का बैटर हमने बनाया है उसमें से भी सेम इसी तरह से बूंदी हम बनाकर तैयार करेंगे। अगर आपने ग्रीन कलर का बैटर भी बनाया है तो सेम उसी तरह से आप ग्रीन बूंदी भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जो बूंदी का स्पेशल झारा आता है उसका इस्तेमाल किए बिना भी आप बहुत ही अच्छी इस तरह से बूंदी बनाकर तैयार कर सकते हैं। बनाई हुई बूंदी को हम साइड में रख देते हैं और अभी हम बूंदी के लिए Sugar सिरप बनाकर तैयार करेंगे। तो अब एक कढ़ाई या फ्राई पैन ले ले और उसमें थ्री फोर्थ कप चीनी डालेंगे। इसी के साथ इसमें three fourth cup plus one tablespoon जितना हमें पानी डालना है और इसे मीडियम आंच पर हमें गर्म होने के लिए रहने देना है। आप देख सकते हैं पानी उबलना शुरू हो गया है। इसे हम एक बार चला लेंगे।
तो जो चीनी हमने डाली थी वो अच्छी तरह से पानी के साथ घुल गई है। इसे हमें एक मिनट तक उबालना है। एक मिनट के बाद अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच देसी घी डालेंगे। घी डालने से बूंदी का स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। जो हमने घी डाला था वो भी Sugar सिरप के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। गैस की आंच धीमी कर दे और जो बूंदी हमने फ्राई करके रखी है वो सारी इसमें डाल देंगे। बूंदी को चाशनी के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब गैस की आंच धीमी ही रखनी है और इसके ऊपर हम ढक्कन लगा देंगे। बूंदी को हमें धीमी आंच पर पाँच मिनट तक पकने देना है। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं जो Sugar सिरप थी वो बूंदी के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो गई है। इसे कम्प्लीटली ड्राई नहीं करना है, इस तरह का इसका टेक्सचर होना चाहिए। अब हम गैस बंद कर देंगे और आखिर में हम इसमें थोड़ा इलायची का पाउडर डालेंगे। आप चाहे तो इसमें बारीक कटे हुए बादाम पिस्ता भी डाल सकते हैं। इलायची पाउडर जब मिक्स हो जाए उसके बाद इसके ऊपर ढक्कन लगा दे और बूंदी को रूम टेम्परेचर पर आने तक आप ऐसे ही रहने दे। मैंने बूंदी को बनाकर पूरी रात ऐसे ही रहने दिया था। तो आप देख सकते हैं दूसरे दिन ये हमारी बूंदी एकदम रसदार और मॉइस्चर वाली बनकर तैयार हुई है। इसमें से एक दाना लेकर मैं आपको दिखाती हूँ। तो इस तरह का परफेक्ट टेक्सचर बूंदी का होना चाहिए। इसे हम एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे और इसके गार्निशिंग के लिए ऊपर से हम कटे हुए बादाम और पिस्ता ऐड करेंगे। बनाई हुई बूंदी को आप बाहर ही आठ से दस दिन तक स्टोर कर सकते हैं। तो आप भी इस तरह से ये बूंदी बनाकर जरूर ट्राई करें। आपके घर में सभी को ये बहुत ही पसंद आएगी। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। इसी तरह की और रेसिपी सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।